Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है अनु और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Anu art class. तो फ्रेंड्स, एक थाली व्रत वाली में आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए स्पेशल व्रत की थाली, जिसमें हम बनाएंगे आलू और साबूदाने की टिक्की, साथ में बनाएंगे हरी चटनी। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी देरी के। ये मेरा साबूदाना है। साबूदाना मैंने लिया था दो कप, जिसको मैंने दो घंटे पहले पानी में भिगो के रखा था अच्छे से।
साबूदाने को पानी में भिगोने से पहले साबूदाने को अच्छे से धो लीजिएगा ताकि बाद में वो चिपचिपा ना रहे। तो मैंने अपने साबूदाने को अच्छे से निकाल लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, क्योंकि पानी रहेगा तो आपकी बड़ी चिपचिपी बनेंगी।
और ये मेरे आलू हैं जिनको मैंने अच्छे से बॉईल किया हुआ है और छील के रखा हुआ है। जब तक हमारे आलू ठंडे होंगे तब तक हम अपनी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो आइए अब देखते हैं चटनी की सामग्री। चटनी तैयार करने के लिए हमने लिए है धनिया फ्रेश, चार से पाँच मैंने लिए हैं हरी मिर्ची और एक छोटा टुकड़ा मैंने लिया है अदरक का। नींबू और सेंधा नमक हम इसमें बाद में ऐड करेंगे जब हमारी चटनी बनके तैयार हो जाएगी तब। चटनी मैंने पीस ली है। अब मैं इसमें नींबू का रस ऐड कर देती हूँ। आपको जितना खट्टा खाना हो आप उतना नींबू का रस इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच नींबू का रस ले रही हूँ।
नमक मैंने लिया था आधा चम्मच। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम या ज़्यादा।
तो आलू मेरे ठंडे हो चुके हैं। अब मैं कद्दूकस करके अपने आलूओं को मैश कर लेती हूँ अच्छे से। जितना बारीक हमारा आलू होगा उतना ही अच्छी हमारी टिक्की भी आएंगी। जिस बर्तन में आप अपने आलूओं को मैश करें उसी में आप अपनी टिक्की की सामग्री डाल दें। सामग्री में मैंने ली है थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने लिया है, आधा चम्मच मैंने काली मिर्च ली है, चार से पाँच मैंने ली है हरी मिर्ची, एक चम्मच मैंने लिया है सेंधा नमक। तो आलू मेरे अच्छे से मैश हो गए हैं। अब मेरा साबूदाना जो है, अब मैं साबूदाना को इसमें डाल देती हूँ। याद रखें कि जितने आलू आपके हैं उससे कम आपके साबूदाने होने चाहिए। अगर आप चार से पाँच आलू लेते हैं तो उसके लिए एक कप साबूदाना काफ़ी होता है। तो साबूदाना मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब मैं इन सबको अच्छे से मिला लूँगी। डो हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब चलते हैं टिक्की बनाने के प्रोसेस में।
जिस बर्तन में आप अपनी टिक्की को बनाकर रखेंगे उस बर्तन को पहले आप रिफाइंड से या घी से अच्छे से चिकना कर लें ताकि टिक्की आपके बर्तनों में ना चिपके। अगर टिक्की बनाते वक्त आपको परेशानी हो रही है, आपके हाथ में आपकी टिक्की चिपक रही है, तो आप अपने हाथों को चिकना कर लें।
उसके बाद अपनी टिक्की बनाना स्टार्ट कर दें। तो मेरी एक टिक्की यहाँ बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसी तरह से मैं अपनी दूसरी टिक्की बना लूँगी।
तो मेरी एक थाली की टिक्की बनकर तैयार हो चुकी है। मैं इनको ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दूंगी एक घंटे के लिए। जब तक ये ठंडी होंगी तब तक मैं अपनी और टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेती हूँ। मेरी टिक्की बनकर तैयार हो गई है। अब मैं इनको एक घंटे के लिए रख देती हूँ ठंडा होने के लिए, ताकि ये अच्छे से सूख जाएं। अब हम एक कढ़ाई में तेल अपना गरम कर लेंगे और अपनी बारी बारी से अपनी सभी टिक्कियों को तल लेंगे। तो हमारी टिक्की में परफेक्ट कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम अपनी सभी टिक्कियों को तल लेंगे। और यहाँ पर हमारी टिक्की बनकर तैयार हो चुकी है और साथ में हमने रखी है अपनी हरी चटनी। आप इसे व्रत में बनाकर खा सकते हैं।
तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी हो। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को कर दीजिए लाइक और कर लीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचती रहे।
और मुझे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना ना भूलिएगा। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए अनु आर्ट क्लास। मेरी आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे फिर अपनी अगली वीडियो में किसी और नई सिंपल रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching my YouTube video. Bye bye.